आज मेरे किचन में ऐसा कुछ बनने वाला है जो बहुत टेस्टी है, हेल्दी है और सबको पसंद आने वाला है। तो आज हम बनाने वाले हैं हरे चने के कोफ्ते वाली सब्ज़ी। तो यहाँ पे हमें चने चाहिए, हरे चने, जो मैंने अगले दिन ही रात को छील के रख लिए थे, क्योंकि उन्हें छीलने में बहुत टाइम लगता है तो मैंने अगले दिन ही उसे रेडी कर लिया था। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन 250 ग्राम जितने हरे चने लिए हैं, उन्हें हम क्रश कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक जार ले लिया है, मिक्सचर जार, और उसे क्रश कर लिया है। ये चने में हमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है, क्योंकि पानी डालेंगे तो ये जो बैटर है एकदम लूज़ हो जाएगा और हमारे कोफ्ते अच्छे से नहीं बनेंगे। तो बिना पानी के ही इसे एकदम अच्छे से क्रश कर लेना है। तो इस तरह पल्स मोड पे उसे क्रश करेंगे और बीच-बीच में इस तरह हिलाते रहेंगे तो ये इजीली क्रश हो जाते हैं। तो ये देखिए सारे चने को मैंने क्रश कर लिया है। तो चलिए अब कोफ्ते के लिए मिक्सचर रेडी कर लेते हैं। तो मिक्सचर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है एक बाउल और यहाँ पे मैंने ले लिए हैं दो आलू, जिन्हें मैंने पहले से ही बॉईल करके रख लिया था, क्योंकि आलू ठंडे होंगे तो फटाफट से छिल जाएंगे, तो मैंने उसे पहले से ही बॉईल कर लिया था। तो यहाँ पे मैंने दो आलू लिए हैं और उन्हें छील लिया है। ये नए वाले आलू हैं, आप पुराने वाले भी आलू ले सकते हो। अब बाउल के अंदर डाल देंगे ये क्रश किए हुए चने और सारे चने को हमें यूज़ कर लेना है यहाँ पे। और अब मैं फ्रिज से लेके आ गई हूँ बहुत सारा धनिया। तो इसके अंदर धनिया का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये देखिए धनिया को मैंने कपड़े के अंदर लपेट के स्टोर किया है, तो एकदम फ्रेश रहता है। इसे मैंने धो लिया था पहले और थोड़ा सा सुखा लिया था और फिर इस तरह कपड़े में लपेट के, कॉटन के कपड़े में लपेट के उसे रख दिया है डिब्बे में और फ्रिज में रख देंगे। कुछ नहीं होता इसे 15-20 दिन तक ऐसे ही रहते हैं। तो यहाँ पे हमें धनिया चाहिए, तो एक मुट्ठी भर की मैंने धनिया लिया है और ले लिया है दो मिर्च। मिर्च को हम एकदम बारीक बारीक कट कर लेंगे। तो इस तरह बीच में से कट करके उसे कट करेंगे तो एकदम बारीक पीसेस होंगे। धनिया को भी एकदम बारीक चॉप कर लेना है। और अब ये जो चने हैं उसके अंदर डाल देंगे धनिया, मिर्ची, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, हल्दी और धनिया ज़ीरा पाउडर। और यहाँ पे जो आलू है उन्हें मैंने मैश करके ले लिया है। आप इस तरह हाथों से भी उसे मैश करके ले सकते हो या फिर आपको ग्रेटर में उसे ग्रेट करना है तो भी चलेगा, लेकिन मैंने इसे इस तरह हाथों से ही मसल लिया है क्योंकि इसमें इतना फाइन हमें मिक्सचर नहीं चाहिए, थोड़ा सा रफ होगा तो चलेगा। तो चलिए सब कुछ अच्छे से मैश हो गया है। तो इसके अंदर डाल दिया है मैंने तीन चम्मच भर के बेसन। यहाँ पे बेसन हमें ज़रूरत लगे उतना ही लेना है, ज़्यादा नहीं लेंगे। अगर इसके अंदर बेसन ज़्यादा होगा तो हमारे कोफ्ते थोड़े से हार्ड बनेंगे और बेसन कम डालेंगे, खाली ये जो हमने मिक्सचर लिया है चने का वो लेंगे तो एकदम सॉफ्ट कोफ्ते बनेंगे।
तो आपको ज़रूरत लगे उतना ही बेसन लीजिए, जितना कम हो सके उतना लीजिए और इस तरह उसके लड्डू बना लीजिए, मतलब कि गोल शेप दे दीजिए। इजीली ये हो रहा है तो ठीक है, वरना एक चम्मच और बेसन आप ऐड कर सकते हो। चने को क्रश करते समय पानी नहीं डालेंगे तो तीन चम्मच में हमारा काम चल जाएगा, हमें ज़्यादा नहीं चाहिए बेसन। और ये इजीली इस तरह कोफ्ते हमारे बन के रेडी हो जाएँगे। तो ये देखिए सारे कोफ्ते मैंने रेडी कर लिए हैं। और अब मैंने ले ली है एक कढ़ाई। कढ़ाई के अंदर डाल देंगे थोड़ा सा तेल, क्योंकि यहाँ पे हम कोफ्तों को फ्राई करेंगे। आप इसे स्टीम करके भी ले सकते हो, लेकिन फ्राई किए हुए कोफ्ते बहुत ही टेस्टी लगते हैं, तो इसे हम फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम यहाँ पे मैंने मीडियम रखी है, तेल को गर्म करने के लिए रख दिया है और साइड में मैं कर रही हूँ और तैयारी। तो यहाँ पे मैंने एक ले लिया है स्टैंड और उसके ऊपर रख दिया है एक प्याज, एक टमाटर और एक लहसुन। इसे मैंने मीडियम फ्लेम पे सेकने के लिए रख दिया है। और अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ चावल, क्योंकि ये जो सब्ज़ी है जो मैं बना रही हूँ कोफ्ते वाली सब्ज़ी, उसके साथ मुझे और कृषा को चावल पसंद है और रुद्र पराठे के साथ खाएगा। तो यहाँ पे मैंने चावल ले लिए हैं और बीच बीच में मैं ये जो टमाटर और लहसुन मैंने रखा है और सेकने के लिए उसे भी देखती जा रही हूँ। तो चावल को मैंने दो से तीन बार अच्छे से धो लिया है और अब चावल को भी हम पकने के लिए रख देंगे। तो सारा काम हमारा साथ में होगा और फटाफट से हमारी ये जो डिश है वो बन के रेडी हो जाएँगी। तो ये देखिए यहाँ पे लहसुन और प्याज और टमाटर भी पक रहे हैं बहुत अच्छे से और थोड़ा उसे टाइम लगेगा, पाँच से सात मिनट लगेंगे। तो उसके बीच बीच में हम घुमाते रहेंगे ताकि जल ना जाए एक तरफ से। और अब यहाँ पे देखिए तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। तेल अच्छे से गर्म हो तभी उसके अंदर कोफ्ते डालेंगे और फ्लेम यहाँ पे हम मीडियम रखेंगे। अगर फ्लेम एकदम लो होगी तो ये जो कोफ्ते हैं तेल बहुत पी जाएंगे। तो इतना ध्यान रखिए कि फ्लेम को हमें मीडियम रखना है और उसमें एकदम से कड़छी नहीं चलानी है, हमें थोड़ा सा पक जाए कोफ्ता फिर उसके बाद इसके अंदर कड़छी चलाएंगे। तो तीन से चार मिनट में हमारे कोफ्ते फ्राई हो जाएंगे। वहाँ पे हमारे प्याज और लहसुन भी पक गए हैं और ये देखिए कोफ्ते देखने में कितने बढ़िया लग रहे हैं। तो एक बैच मैंने रेडी कर लिया है और अब दूसरा बैच मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। तो ये देखिए मैं आपको कोफ्ता एक तोड़ के दिखा रही हूँ। ये देखिए बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट कोफ्ता हमारा बन के रेडी हुआ है। ये ऐसे ही खाने में भी अच्छा लगता है। अगर आप सब्ज़ी नहीं बना रहे हो तो खाली कोफ्तों को इस तरह आप बना के खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। यहाँ पे हमारे प्याज, लहसुन, टमाटर अच्छे से सिक गए हैं और उसे ठंडा होने के लिए मैंने रख दिया था, ठंडे भी हो गए हैं तो हम इसे छील लेंगे। सब कुछ अच्छे से सिक गया है तो ये देखिए इजीली उसके छिलके भी निकल रहे हैं। इन सबको हम इस तरह सेक के लेंगे तो इसके अंदर एक स्मोकी फ्लेवर आ जाता है जो बहुत ही टेस्टी लगता है और हमारी सब्ज़ी बहुत ही बढ़िया बनती है, एकदम टेस्टी बनती है। तो चलिए सब कुछ छील लिया है और अब इसे कट कर लेते हैं। तो ये देखिए क्या हो गया, ये जो टमाटर है उसमें से सारा <laughs> जूस बाहर आ गया। तो कोई बात नहीं, चलिए अभी इसके बड़े बड़े टुकड़े कर लेते हैं। इसे हमें मिक्सचर में क्रश करना है तो एकदम छोटा नहीं कट करेंगे तो चलेगा। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक मिक्सचर जार और सब कुछ हम साथ में पीस लेंगे। तो सब कुछ मैंने डाल दिया है मिक्सर के जार के अंदर।
और यहाँ पे मैंने ले लिए है एक मुट्ठी भर के काजू और काजू को मैंने पहले से ही भिगो के रख दिया था आधे घंटे पहले और उसमें डाल दिया है दो से तीन चम्मच जितना पानी और अब इसे हम क्रश कर लेंगे। तो यहाँ पे हमें एकदम फाइन पेस्ट बनाना है इसका तो इसे अच्छे से एकदम क्रश कर लेना है। तो ये देखिए हमारी पेस्ट एकदम रेडी है। यहाँ पे हमारे चावल भी पक गए हैं और ये जो हमने फ्राई किया था जिस कढ़ाई में कोफ्ते को, वही कढ़ाई लेंगे और एक्स्ट्रा तेल हम निकाल लेंगे। यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच जितना तेल इसके अंदर रहने दिया है और गैस की फ्लेम को ऑन कर दिया है। चलिए अब मसाले निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले ली है लाल सूखी मिर्च। तो एक से डेढ़ मैंने लाल सूखी मिर्च ली है, एक तेज पत्ता लिया है, एक बड़ी वाली इलायची ली है और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का लिया है। तो चलिए तेल गर्म हो गया है तो उसके अंदर डाल देते हैं एक चम्मच भर के ज़ीरा। अब इसके अंदर डाल देंगे डेढ़ चम्मच भर के अदरक मिर्च की पेस्ट और ये जो खड़े मसाले हैं वो भी डाल देंगे और उसे एक से दो मिनट के लिए हम सौटे कर लेंगे। अब यहाँ पे मैंने कड़छी के अंदर डाल दिया है एक चम्मच भर के गरम मसाला, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर और आधी चम्मच हल्दी पाउडर और इसके अंदर एक से दो चम्मच जितना पानी डाल दिया है और ये मसालों को मैंने डाल दिया है तेल के अंदर और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। पानी डालने से हमारे जो मसाले हैं वो जल नहीं जाएँगे और उसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा और तेल में मसाले थोड़े से सिक जाएँगे तो उसका फ्लेवर बहुत ही बढ़ जाता है। तो चलिए अब मसाले अच्छे से सिक गए हैं, तेल छूटने लगा है तो उसके अंदर डाल देंगे प्योरे जो हमने बनाई थी। और अब यहाँ पे मैंने एक चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्च डाली है क्योंकि इससे कलर बहुत ही बढ़िया आता है। तो अगर आपके पास है तो ज़रूर डालें। अब गैस की फ्लेम एकदम लो कर देंगे और लो फ्लेम पे उसे दो से तीन मिनट के लिए हम पकने के लिए छोड़ देंगे। तो इसमें से तेल छूटने लगेगा। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा तेल छूटने लगा है। तो इसे फिर से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे ताकि नीचे से चिपके नहीं और फिर से दो से तीन मिनट के लिए ढक के रख देंगे। तो ये देखिए दो से तीन मिनट में इसमें से अच्छे से तेल छूटने लगा है। और अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है एक चम्मच भर के बटर और थोड़ा सा नमक, क्योंकि पहले मैंने नमक नहीं डाला था तो अब मैंने अब डाल दिया है। और ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है ग्रेवी का और हमारी ग्रेवी एकदम रेडी है। तो इसके अंदर डाल देंगे कोफ्ते। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी ऑलमोस्ट रेडी है। अब इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ी सी धनिया पत्ती और थोड़ी सी फ्रेश क्रीम। यहाँ पे मैंने घर की क्रीम ली है जो मलाई निकलती है दूध के ऊपर से, वही आप इसके अंदर फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हो। सब्ज़ी हमारी रेडी है, चावल भी रेडी है। तो चलिए पराठे बना लेते हैं। ये वाली सब्ज़ी के साथ कुछ भी अच्छा लगता है, आप किसी के साथ भी इसे खा सकते हो। तो रुद्रो को पराठे के साथ पसंद है तो उसके लिए पराठे बना रही हूँ। सुबह मैंने नाश्ते के लिए पराठे का आटा गूँथा था तो वही पड़ा था, तो मैंने दो से तीन पराठे बना लिए हैं रुद्र के लिए। तो आपने देखा ना कि कितनी जल्दी फटाफट से हमारी फुल डिश रेडी हो चुकी है। सब्ज़ी, पराठा और चावल फुल डिश हमारी रेडी है और इसे बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। आधे से पौने घंटे में आप इसे रेडी कर सकते हो। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले ली है सब्ज़ी और थोड़ी सी ग्रेवी वाली है तो मैंने कटोरे में सर्व की है। चावल ले लिया है, उसके ऊपर थोड़ा सा डाल दिया है घी, पराठे और प्याज के साथ मैंने इसे सर्व कर लिया है। तो मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्णा।